पुरानी पेंशन भाली को लेकर NPS करमचारियों ने रामपूर में बैठा कर संकलप लिया और इस दिन को संकलप दिवस के रूप में मनाया संग के जिराध ध्यक्षब। कुशाल शर्मा ने बताया कि गांधी जन्ती के उपलक्स पे परदेश के खर उपमंडल में संकलप दिवस मनाया गया। उन्होंने कहा कि NPS करमचारी संगठन की आधार चिला भी आज के दिन ही रखी गई थी। इसके अंतरगरता हिमाचल में करीब सवा लाग करमचारी जुड़े हैं। उन्हें बताया कि जो पुरानी पेंशन की भाली के मुद्दे को परभावी बनाने के लिए आज पूरे परदेश में संकलप दिवस मनाया जा रहा है। इससे पहले एनपिस करमचारी संगठन की आधार चिला रखने वाले फाउंडर मेंबर सोमेश महता का स्वागत किया गया। कुशल शर्मा ने बताया कि परदेश एवंदेश के विविन स्थानों पर करमचारीयों ने पुरानी पेंशन भाली की मांग को लेकर आंदोलन किये हैं और मांग भी उठाई है। लेकिन आज तक इस दिशा में कोई भी कदम नहीं उठाया गया है। उन्होंने कहा कि अगर सरकार इनकी मांगों को नहीं मानती है तो 6 अक्टूबर को सभी उपमंडल अधिकारीयों के माध्यम से मुख्यमंत्री और परदान मंत्री को ग्यापन भेजा जाएगा और अगर फिर भी कुछ नहीं बनता है तो 24 अक्टूबर को जिलाधीश कार्या जालियों के बाहर संकेतिक धरना दिया जाएगा अब करमचारियों ने इस शुब अबसर पर पुरानी पेंशन बहाली की संकल्ब भी लिये हैं अज यहाँ पर बैठक का योजन किया गया है दो अक्टूबर के उपलक्ष में आज यह दिन हमारा संकल्ब दियूस के रूप में भी पूरे परदेशी निया पितु पूरे राश्टर के अंदर मनाय जा रहा है और हिमाचर प्रदेश की बात करें हिमाचर प्रदेश के जितने भी हमारे खंड है वहाँ पर इसी तरीके से कारिकरम हो रहे है और आज जिला शिमला के भी मैं यहां की बात करूँ आज रामपूर में जियोरी में नोगली में और हर जगा पूरे जिला शिमला के कई घंडो जो है यहां पर कारेकरम योजित हो रहे हैं और इसका जो मुख्या उदेश्य है आज इसको हम संकलप दियुस के रूप में बना रहे हैं किसी क्योंकि आज ही जो NPSC Session है मारा जिसमें सावनाक से उपर का करमचारी आज है आज के ही दिन इसका जो है धारशिला रखे गई थी और आज के दिन के माद्यम से हम परदेश सरकार को अगहा करना चाहेंगे और केंदर सरकार को भी यह हम जो है कहना चाहेंगे कि जो यह पुरानी पेंशन का मुद्दा है जो केंदर सरकार ने 1 जनुरी 2004 से और हिमचल परदेश सरकार ने 15 माई 2003 से बंद कर रखी है उसकी बह भूलन भी हुए राम लेला मैदान के अंदर हुए जंकतरमंतर के अंदर हुए शाइडी पार्क говорить के अंदर हुए और तपवबन के अंदर हुए ध्यमाचल पर्दीश सरकार अपने कर्मचारियों को दे रहे हैं कई राजियों में यह लागू भी है जिसके तहर दिवंगता या दिवंगता होने पर जो है प्रापदान है जो अभी तक हिमचर प्रदे सरकार नहीं कर पाई है अधाय इस संकलब द्यूश के माध्यम से क्योंकि मुख्यमंत्री जी प्रदान मंत्री जी को ग्यापन प्रशित करेंगे उसके परचात भी अगर कोई इसमें जो है सामने कोई परिणाम नहीं आता है तो 24 अक्टूबर 2020 को हमारा जितने भी उपए युक्त कार्याले है इमचर प्रदेश के अंतर वहाँ पर संकेटिक धरना दिया जाएगा